हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जानेगे यूपी सियम अरवन फेलोशिप क्या है मुख्यमेंत्री फेलोशिप कारिकरम इसमें बहुत लोगों को कन्फ्यूजन है कि इसमें सेलेक्शन कैसे होगा रिटेन एकजाम हो सेल्री कितनी मिलेगी उसके बाद बात करेंगे बाकी चीजों की तो आपको बता दें इस फेलोशिप कारिकरम में 30,000 रूपए आपको सेल्री ने उसके साथ ही छेत्र भ्रमण के लिए 10,000 रुपे पर मत मिलेगी तो टूटल 40,000 रुपे पर मत सेलरी मिलेगी और एक टेबलेट मिलेगा अगर टेबलेट नहीं मिलता है तो एक बार आपको 15,000 रुपे दे दी जाएंगे टेबलेट लेने के लिए उसके बाद जो है कोई भी और आपको विकास खंड में आवासी सुविधा उपलंध कराई जाएगी तो ये तो आपकी सेलरी थी आप आप करते हैं यूपी मुखे मंतरी फेलोसिप प्रोग्राम है क्या तो ये प्रदेश के इवाओं को सरकार के साथ नीती प्रबंधन या फिर क्रियानवन कार्यों मे जो है सहबाक्ता के लिए वेकेंसी निकाली गई है इसमें जो है इस फिल्ड के के केंडिडेट अपलाई कर सकते हैं जिनों जो है घ्रसी ग्रामीर विकास या पंचाइती राज या उसे संबंधित छेत्र में जो है पढ़ाई की है वन परियावरार या फिर जलवायू या फिर सिच्छा, स्वास्त, स्वच्छता, पोसल, विकास, उर्जा, नवीकरणी, उर्जा, परेटेट था संस्क्राथ, डेटा साइंस, आर्टिफिशल इंटेलिजेंस, आईटी या फिर इस, जय प्रद्ध होगे की, मसीन लर्निंग, डेटा गवेंनेंस इन सब में अगर आ परसें नंबर होनीं चाहिए «Graduation में», हिन्दी भास आपको बोलनी आनी चाहिए लिखनी आनी चाहिए इसके लाब आपके पास computer नालेज होनी चाहिए अगर आपके पास computer नालेज नहीज नहीं ही तो आप जरूर शीक लें क्योंकि इसमें जो है data analysis में जिनका experience होगा उनको जो है preference दिया जाएगा field work आपको करना आना चाहिए यहाँ पर compulsory है field work में कारी करने के इच्छुक होना अनिवार है आप देख सकते हैं age की बात करें तो maximum 40 साल है 40 साल तक की age तक आप apply कर सकते हैं इसमें आपकी भूमिका और उत्तरदाइद तो क्या रहेगा आपका मतलब कान क्या रहेगा तो जो जिले में उपजिला अधिकारी या फिर खंड विकास अधिकारी हैं उनके तारा जो योजनाए होंगी, उसको जो है आपको लॉगू कराना होगा, उसका जो है data, उसका आपको survey छड़ करना होगा, उन्हें योजनाओ का, हुई है या नहीं हुई है, उसका data बनाना होगा, आकड़े जो है collect करने होगे उसके, इसलिए आपको tab दिया जाएगा, औ इसमें छुट्टियों की बाद करें, तो आपको जो है अनुपातिक आधार पर जो एक वर्स में किवल 12 दिनों का आउकास मिलेगा, तो 12 दिन की छुट्टी मिलेगी आपको, selection process की बाद करें, तो आपको सबसे पहले official website पर form फिल करना है, application form के साथ 500 word का आपको जो है विवर आए जाएगा, इसमें आप एक email id या और phone number से एक नाम से के वल आवेदन कर सकते हैं, आप कई बार आवेदन ना करें, मतलब application form फिल ना करें, नहीं तो reject हो जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखें, scoring की बात करें, कितने number मिलेगे, तो objective scoring 50 number का है, 50 number में जो है highest qualification के 25 number है, इसके लावा अगर किसी प्रतिस्टिट संस्थान से degree है, तो आपको 3 number extra मिलेंगे, यह 15 number आपके बाकी टोटल, तो इसमें 3 number जो है, अच्छे college की degree से है, और प्रतिस्टिट राष्टी अंतराष्टी प्रकासनों में कोई आपका जो है, सोध या फिर research या फिर कोई काम जो ह और कोई extra आपके पास achievement के तो उसका 3 number रखा गया है, तो 25 और 15 आपके 40 number होगे, 10 number आपके work experience से होगे, अगर आपके पास 6 से 2 साल का work experience से तो 5 number दे जाएंगे, और 2 साल से अधिक का experience से तो 10 number मिलेंगे, इसमें PhD की degree को experience नहीं माना जाएगा, तो total 50 number आपके यह हो जाएंगे, और 25 number का आपका personal interview होगा, फिट total जो number मिलेंगे, उनको जो है, उनके हाधार पर आपका selection किया जाएगा, इसमें आपको जो है, दो सब्ता की training कराई जाएगी, पहले इस सब्ता में आपका जो है, general orientation होगा, और second सब्ता में जो आपका subject से related knowledge दी जाएगी, training दी जाएगी, और इसका प्रसासनी क्यों प्रबंधन academy लखनाओ द्वारा किया जाएगा, और इसके जो training है, इसमें IIT और I.R. लोगों द्वारा व्याक्षान कराया जाएगा, मतलब उनसे इंटरेक्ट कराया जाएगा, और भी कई महात्पूर्ण चीजे हैं, आप इसको पढ़े लें, और क साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद,